विदिशा जिले के जावती गांव से एक हैरान करने वाला वीडियो SocialMedia पर जमकर वायरल हो रहा है, जहां एक बुजुर्ग महज दो हजार रुपए की शर्त के लिए नाली का गंदा पानी पी जाता है। इस युवक का नाम पन्नालाल है, जो अपनी सुपारी को नाली से उठा रहा था। इस बात पर गांव के लोगों ने बोला कि तुम जब नाली से गिरी सुपारी उठा सकते हो तो इसका पानी भी पी सकते हो। इस बात पर पन्नालाल ने कहा कि कोई एक हजार रुपए दे तो मैं नाली का भी पानी पी जाऊंगा। इस बात पर पूर्व सरपंच के पति उत्तम कुशवाहा ने कहा कि मैं तुम्हें दो हजार रुपए दूंगा। इसके बाद पन्नालाल नाली का पानी पी गया। TIME8 Madhya Pradesh के लिए विदिशा से ब्यूरो रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं TIME8 Madhya Pradesh. अगर अब तक आपने TIME8 Madhya Pradesh को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही चैनल को लाइक, फॉलो और शेयर करना ना भूलें। हमें हमेशा इंतजार रहता है आपके कमेंट्स का।
विदिशा जिले के जावती गांव से एक हैरान करने वाला वीडियो SocialMedia पर जमकर वायरल हो रहा है, जहां एक बुजुर्ग महज दो हजार रुपए की शर्त के लिए नाली का गंदा पानी पी जाता है। इस युवक का नाम पन्नालाल है, जो अपनी सुपारी को नाली से उठा रहा था। इस बात पर गांव के लोगों ने बोला कि तुम जब नाली से गिरी सुपारी उठा सकते हो तो इसका पानी भी पी सकते हो। इस बात पर पन्नालाल ने कहा कि कोई एक हजार रुपए दे तो मैं नाली का भी पानी पी जाऊंगा। इस बात पर पूर्व सरपंच के पति उत्तम कुशवाहा ने कहा कि मैं तुम्हें दो हजार रुपए दूंगा। इसके बाद पन्नालाल नाली का पानी पी गया। TIME8 Madhya Pradesh के लिए विदिशा से ब्यूरो रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं TIME8 Madhya Pradesh. अगर अब तक आपने TIME8 Madhya Pradesh को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही चैनल को लाइक, फॉलो और शेयर करना ना भूलें। हमें हमेशा इंतजार रहता है आपके कमेंट्स का।
विदिशा जिले के जावती गांव से एक हैरान करने वाला वीडियो SocialMedia पर जमकर वायरल हो रहा है, जहां एक बुजुर्ग महज दो हजार रुपए की शर्त के लिए नाली का गंदा पानी पी जाता है। इस युवक का नाम पन्नालाल है, जो अपनी सुपारी को नाली से उठा रहा था। इस बात पर गांव के लोगों ने बोला कि तुम जब नाली से गिरी सुपारी उठा सकते हो तो इसका पानी भी पी सकते हो। इस बात पर पन्नालाल ने कहा कि कोई एक हजार रुपए दे तो मैं नाली का भी पानी पी जाऊंगा। इस बात पर पूर्व सरपंच के पति उत्तम कुशवाहा ने कहा कि मैं तुम्हें दो हजार रुपए दूंगा। इसके बाद पन्नालाल नाली का पानी पी गया। TIME8 Madhya Pradesh के लिए विदिशा से ब्यूरो रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं TIME8 Madhya Pradesh. अगर अब तक आपने TIME8 Madhya Pradesh को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही चैनल को लाइक, फॉलो और शेयर करना ना भूलें। हमें हमेशा इंतजार रहता है आपके कमेंट्स का।